त्रियोदसी तिथी भगवान संकर को समर्पित मानी गई है, ऐसे में प्रदोस्वरत के दिन भगवान शंकर वा माता पार्वती की विदिवत पूजा की जाती है, सास्त्रों के अनुसार क्रिश्न पक्ष वा सुक्ल पक्ष की त्रियोदसी को प्रदोस्वरत रखना चाहिए. साल दो हजार चौबिस में मई महीने का दूसरा प्रदोस्वरत बीस मई दो हजार चौबिस दिन सोमवार को है दिन सोमवार होने के कारण सोम प्रदोस्वरत का योग बन रहा है मानेता है कि सूम प्रदोस्वरत के दिन भगवान भुलेनात का रुद्राविशेक और स्रंगार का विसेस महत्व है इस दिन सच्चे मन से पूजा करने से मनुवान चित्फल की प्राप्ती होती है साधी विवा की अर्चने धूर होती है लक्षमी प्राप्ती और संतान सुख की प्राप्ती होती है तो आईए जानते हैं सों प्रदोस वरत का पूजा का मुरत, पूजा विदी, महत्व, वरत कथा एवन 13 तिति के बारे में तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं साल दो हजार चौबिस में माई के महीने में दूसरा प्रदोस वरत 20 माई दो हजार चौबिस दिन सोंबार को है प्रदोस पूजा का मूरत रहेगा साम को साथ बच के आठ मिनट से रातरी नौ बच के बारा मिनट तक कुल अबदी दो घंटा चार मिनट की त्रियोंदसी तिथी का प्रारम 20 माई दो हजार चौबिस को दोपाहर तीन बच के अठावन मिन Tapi और त्रियोंदसीती की समापती होगी 21 माई दो हजार चौबिस को साम को पांच बच के उन्तालेस मिनट पर प्रदोस काल का धार्मिक महत्व किसी भी दिन सूरी के सूर्यास्त और रात्री के संधिकाल को प्रदोस काल कहा जाता है जिस प्रदोस काल को भगवान सीव की पूजा के लिए सबसे उत्तमाना गया है उसके बारे में पौरोडिक मानेता है कि इस काल में भगवान शिव ने व भगवान शिव ने उन्हें इससे जिस दिनमुक्ती दिलाई थी वह त्रियोधसी तिति यानि प्रदोस वाला दिन था। साय काल एक बार फिर सूर्या से पहले इसनान करके प्रदोस काल में भगवान सीव का सोड सोग्चार तरीके से पूजन करें कत्हा वाचन करना चाहिए। अपने पुत्र के साथ भीक मांगने निकल पड़ती थी भीक्षा मांग कर ही वा सोयम वा पुत्र का पेट पालती थी एक दिन ब्रामडी घर लोट रही थी तो उसे एक लड़का घायलवस्था में कराता हुआ मिला ब्रामडी दयावस उसे अपने घर ले आई वा लड़का विधर्व का राजकुमार था सत्रू सैनिकों ने उसके राजपर आकमर कर उसके पिता को बंदी बना लिया था और राजपर नियंतर कर लिया था इसलिए इधर उधर भटक रहा था अन्सुमती के माता पिता को संकर भगवान ने स्वपन में आदेश दिया कि राजकुमार और अन्सुमती का विवा कर दिया जाए और उन्होंने वैसा ही किया अतासोम प्रदोस वृत कथा महत्मे ब्रामडी प्रदोस वृत करती थी उसके वृत के प्रभाव और गंधर्व राज की सेना की सहायता से राजकुमार ने विधर्व से सत्रू को खदेर दिया और पिता के राज को पुना प्राप्त कर आनंद पूर्वक रहने लगा प्रधानमंत्री बनाया ब्रामडी के प्रदोस्वृत के महतमय से जैसे राजकुमान और ब्रामड पुत्र के दिन फिरे वैसे ही संकर भगवान अपने दूसरे भक्तो के दिन भी फेटते हैं अतासों प्रदोस्वृत करने वाले सबी भक्तों को या कथा अवश्य पढ़नी अत्वा सुननी चाहिए जैस्री किशन